हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar, official YouTube channel government jobs for you में आपका स्वागत है। यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और सरकारी नौकरी से संबंधित है। एक बड़ी vacancy के बारे में बताने वाला हूं और यह जो बड़ी vacancy है बिहार में आया है, जिसमें Librarian यानी लाइब्रेरी असिस्टेंट और लाइब्रेरी अटेंडेंट सहित नॉन टीचिंग के एक बड़ी vacancy के बारे में बताने वाला हूं। यह जो बड़ी vacancy है जिसमें नॉन टीचिंग के विभिन्न पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं, जैसे रजिस्ट्रार से लेकर नॉन टीचिंग की बात करें तो ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी के विभिन्न पद हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आप बिहार से बिलोंग करते हैं या किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं और बिहार में नौकरी करना चाहते हैं तो यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए ही सरकारी नौकरी से रिलेटेड वीडियो लेकर आता हूँ। मैं तो ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में हूँ और मैं अपना सर्विस करता हूँ, बट मैं अपने लाइब्रेरी प्रोफेशनल्स और अदर प्रोफेशनल्स हैं जो इस चैनल पे वीडियो देख रहे हैं, आप सभी के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ। और मेरा यही उद्देश्य है कि जैसे मुझे नौकरी मिल गई ऐसे आपको भी नौकरी मिले, इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि सभी प्रोफेशनल्स अप्लाई करें और इस vacancy का बेनिफिट उठा सकें, क्योंकि एक बड़ी vacancy है नॉन टीचिंग का। और यह जो vacancy है इसके बारे में बता रहा हूं। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू हो गया है और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि 21 दिसंबर यानी 21 दिसंबर 2023 रात्रि को ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। और एप्लीकेशन शुल्क जमा करने की तिथि भी, अंतिम तिथि जो है एप्लीकेशन शुल्क जमा करने की 21 दिसंबर 2023। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम किसी प्रकार की मिस्टेक हो जाती है तो 22 से लेकर 25 दिसंबर 2023 के बीच में आप उसमें संशोधन कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का लिंक यह है। यह लिंक आपको इस चैनल के द्वारा जो वेबसाइट बनाया गया है, वेबसाइट का नाम है G O V T jobs for you dot O R G. इस वेबसाइट पर जैसे ही आप जाएंगे तो यह notification आपको सेम मिलेगा, डाउनलोड कर सकते हैं और ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक भी आपको उसी वेबसाइट पर मिलेगा। अब मैं बात करता हूँ एप्लीकेशन शुल्क के लिए। तो देखिए जो पद हैं ग्रुप ए के लिए हैं, ग्रुप बी के लिए हैं और ग्रुप सी के लिए हैं, तो सभी पद के लिए अलग-अलग एप्लीकेशन शुल्क लग रहा है। तो ग्रुप ए में जो एप्लीकेशन शुल्क है, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में एक हज़ार पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है ग्रुप ए के पद के लिए। और S C S T transgender यानी थर्ड और P, P W B D candidate के लिए एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। यह है ग्रुप ए के लिए। अब ग्रुप बी में बात करें तो ग्रुप बी में जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन शुल्क है और S C S T P W D category में छः सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है ग्रुप बी में। अब हम बात करें ग्रुप सी में। ग्रुप सी में जनरल और ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन शुल्क है और S C S T P W D के लिए जो है छः सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है।
लेकिन जैसे ही एप्लीकेशन शुल्क पे करेंगे तो इसके साथ में आपको जीएसटी चार्ज भी लगेगा, जो भी दो तीन रुपये बन रहा है वो जीएसटी चार्ज आपको पे करना होगा। अब मैं बात करता हूँ सबसे बड़ी यह वैकेंसी है। सबसे बड़ी का बात अलग है, बिहार में वैकेंसी बहुत कम आती है एक तरह से बात किया जाए तो, लेकिन जो भी नॉन टीचिंग की वैकेंसी है एक अच्छी वैकेंसी है हमारे हिसाब से, एक बहुत अच्छी वैकेंसी है। आप इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि नॉन टीचिंग की एक बड़ी वैकेंसी के बारे में बता रहा हूँ जिसमें बहुत सारे पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। टोटल 24 विषय हैं जिसमें आवेदन आमंत्रित हैं। तो इस तरह से एक बड़ी वैकेंसी की ओर सूचना हो रहा है। अब मैं बात करता हूँ, यह कैटेगरी वाइज वैकेंसी है। यहाँ पे सीरियल नंबर दी गई है, यहाँ पे पोस्ट कोड है, यहाँ पे नेम ऑफ पद यानी पोस्ट है, पद का नेम है, यहाँ पे ग्रुप दिया गया है, यहाँ पे सेवन सी पी सी के अनुसार सैलरी यानी जो भी सेवन सी पी सी के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी। यहाँ से लेकर यहाँ तक कैटेगरी वाइज डिटेल दी गई है। और यहाँ पे है टोटल पोस्ट, इसमें जो पद हैं यहाँ पे पोस्ट कोड जो है एक हज़ार ग्यारह में, ए एक हज़ार ग्यारह में जो है सिस्टम एनालिस्ट के लिए एक पद है, ग्रुप ए में एल टेन का पद है, पब्लिक रिलेशन हिंदी ऑफिसर और असिस्टेंट रजिस्ट्रार हिंदी ऑफिसर तक एक एक पद है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार का दो पद हैं। और यह जो पद है ग्रुप ए में है, यानी सीरियल नंबर एक से लेकर चार तक जो पद हैं ग्रुप ए में है, सिंगल पद है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार का दो पद हैं। ग्रुप बी में बात करें तो असिस्टेंट इंजीनियर के लिए एक पद है, प्राइवेट सेक्रेटरी के तीन पद हैं, section officer, Hindi translator, junior engineer civil, junior engineer electrical, personal assistant और प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए एक एक पद है ग्रुप बी में। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर के लिए भी ग्रुप बी में एक पद है। अब हम बात करते हैं ग्रुप सी में जो विभिन्न पद हैं, तो ग्रुप सी में टेक्निकल असिस्टेंट के लिए एक पद है, स्टैटिकल असिस्टेंट यूडीसी के लिए पाँच पद हैं, लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए चार हैं, लाइब्रेरी असिस्टेंट के एक पद हैं, लोअर डिवीजन क्लर्क के नौ पद हैं। ग्रुप सी में हिंदी टाइपिस्ट के एक पद पर आवेदन आमंत्रित हैं, एमटीएस के लिए दो पद हैं, ड्राइवर का तीन पद हैं, लाइब्रेरी अटेंडेंट का जो है एक पद है और लेबोरेटरी अटेंडेंट के चार पद हैं। इस तरह से टोटल 48 पदों पर आवेदन आमंत्रित किया गया है। और यह जो वैकेंसी है बिहार में आया है, जैसा कि मैं आपको पहले ही बताया था। अब हम बात करें क्वालिफिकेशन, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्वालिफिकेशन। तो सिस्टम एनालिस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन है B B Tech in computer science and engineering या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है और five year experience in a language like the C, C plus plus, Java, E T C database से रिलेटेड, माई स्क्वायर और ओरेकल सहित विभिन्न प्रोग्रामिंग है। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो एम ई या M Tech computer science and engineering में है या एम एस सी है, एम सी ए है और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पब्लिक रिलेशन ऑफिसर के लिए जो है एज लिमिट चालीस साल है और क्वालिफिकेशन में मास्टर डिग्री 55 परसेंट अंक के साथ में grade of B in a U G C seven point scale है और क्वालिफिकेशन जो है जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन से रिलेटेड होना चाहिए मास्टर डिग्री में और कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस है, स्कूल लेवल का भी एक्सपीरियंस यदि है आपके पास तो चल जाएगा। दो साल का प्रोबेशन पीरियड है।
क्योंकि यह सरकारी नौकरी है और सभी सभी सरकारी नौकरी में एक साल या दो साल का प्रोबेशन पीरियड रहता है। हिंदी ऑफिसर के लिए जो है एज लिमिट चालीस साल है और मास्टर डिग्री मांगा हुआ है हिंदी और हिंदी और इंग्लिश दोनों में, क्योंकि यह पद ही ऐसा है और इसके लिए बहुत सारे क्वालिफिकेशन दी गई है, आपको पता भी है इस पद के लिए क्वालिफिकेशन ज़्यादा रहता है। असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए है एज लिमिट चालीस साल, क्वालिफिकेशन में मास्टर डिग्री 55 परसेंट अंक के साथ में grade in a point scale however grading system दी गई है। और इसके अलावा जो है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए जो क्वालिफिकेशन है सेम क्वालिफिकेशन आपको मिलेगा इलेक्ट्रिकल के लिए भी। तो first division bachelor degree relevant field from recognise university और थ्री ईयर एक्सपीरियंस संबंधित फील्ड में होना चाहिए। इस तरह से प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए भी जो क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट है पैंतीस साल और क्वालिफिकेशन में बैचलर डिग्री है, थ्री ईयर का प्रोफेशनल असिस्टेंट यानी पर्सनल असिस्टेंट लेवल का होना चाहिए या फाइव ईयर का स्टेनोग्राफर लेवल का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एक्सपीरियंस किसी भी यूनिवर्सिटी संस्था या स्कूल से हो तो भी चल जाएगा। दूसरी बात कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में से टाइपिंग स्पीड है एक सौ एक सौ बीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से इंग्लिश और एक सौ वर्ड पर मिनट के हिसाब से हिंदी है, जिसको हम नॉर्मली लें तो पैंतीस सौ चालीस का रेशियो है। यदि आप टाइपिंग करते हैं तो आपको पता भी होगा। सेक्रेटरी ऑफिसर के लिए जो है एज लिमिट है पैंतीस साल, क्वालिफिकेशन है bachelor degree from recognise university और five year experience secretary supervisor या सुपरवाइजरी पोजीशन लेवल का होना चाहिए। ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो दूसरी क्वालिफिकेशन आपके पास है और आर्मी या सच या uniform service at J C O level का है तो अप्लाई कर सकते हैं और गाड़ी चलाने का अनुभव होना चाहिए। हिंदी ट्रांसलेटर के लिए यह पद तो आपको पता है, मास्टर डिग्री तो है ही, लेकिन इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों कंपलसरी रहता है, यह पद ही ऐसा है। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री संबंधित फील्ड में मांगा हुआ है, एज लिमिट पैंतीस साल है। यदि आपके पास डिप्लोमा है संबंधित फील्ड में तो थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होनी चाहिए और बैचलर डिग्री है तो एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल में सेम क्वालिफिकेशन संबंधित फील्ड में है, यदि डिग्री है तो एक साल का एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिकल में और डिप्लोमा है तो थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। पर्सनल असिस्टेंट के लिए जो है एज लिमिट पैंतीस साल है, बैचलर डिग्री क्वालिफिकेशन है, स्टेनोग्राफी यानी टाइपिंग स्पीड इंग्लिश और, और हिंदी दोनों में से कोई एक आना चाहिए, सौ वर्ड पर मिनट है। जो रेशियो होता है पैंतीस से तीस का रेशियो इसमें दी गई है टाइपिंग का और टू ईयर का एक्सपीरियंस स्टेनोग्राफर लेवल का होना चाहिए। प्रोफेशनल असिस्टेंट पद के लिए एज लिमिट पैंतीस साल है, क्वालिफिकेशन है master degree library and information science, master degree library and information science के साथ में टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस स्कूल लेवल का है तो भी चल जाएगा। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो bachelor degree library and information science है और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बट कंप्यूटर का ज्ञान होना कंपलसरी है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर में जो आवेदन आमंत्रित हैं, एज लिमिट पैंतीस साल है, क्वालिफिकेशन में B B tech computer science and engineering में है या डबल ई में है तो अप्लाई कर सकते हैं। ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो एम सी ए या एमएससी कंप्यूटर साइंस में है तो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोनों क्वालिफिकेशन के साथ में टू ईयर का प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। प्रोग्रामिंग से रिलेटेड यानी लैंग्वेज जो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड एक्सपीरियंस होना चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए जो है एज लिमिट बत्तीस साल है। क्वालिफिकेशन में बैचलर डिग्री लाइफ साइंस यानी फिजिक फिजिकल या लाइफ साइंस में होना चाहिए और मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मेंटेनेंस ऑपरेशन से रिलेटेड या साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट या लेबोरेटरी से related instrument in the laboratory से रिलेटेड है तो आप अप्लाई जरूर करें। इसके अलावा स्टैटिकल असिस्टेंट के लिए एज लिमिट बत्तीस साल है, बैचलर डिग्री मांगा हुआ है या क्वालिफिकेशन नहीं है तो bachelor degree mathematics with statistics है तो अप्लाई कर सकते हैं। ये भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो bachelor degree in economics with statistics है तो अप्लाई कर सकते हैं। ये भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो bachelor degree in commerce with statistics है तो अप्लाई कर सकते हैं। यूडीसी के लिए एज लिमिट बत्तीस साल है और क्वालिफिकेशन में bachelor degree from recognise university है, टू ईयर का experience lower division clerk level का, यदि स्कूल लेवल का भी एक्सपीरियंस है तो काम चल जाएगा। इसके अलावा टाइपिंग स्पीड पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश और तीस वर्ड पर मिनट हिंदी है। लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए जो आवेदन आमंत्रित हैं, एज लिमिट बत्तीस साल है और क्वालिफिकेशन में बैचलर डिग्री इन फिजिकल या life science with minimum two year two year of working and maintenance experience in sorry so sophistical scientific instrument in a in the laboratory, यानी जो है साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट लेबोरेटरी से रिलेटेड आपके पास टू टू ईयर का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए एज लिमिट बत्तीस साल है, क्वालिफिकेशन में bachelor degree library information science मांगा हुआ है, साथ में टाइपिंग स्पीड तीस word per minute in English है और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर है। एलडीसी के लिए भी एज लिमिट बत्तीस साल है, बैचलर डिग्री क्वालिफिकेशन है, टाइपिंग स्पीड इंग्लिश पैंतीस वर्ड पर मिनट और हिंदी तीस वर्ड पर मिनट है और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन है। हिंदी टाइपिस्ट के लिए भी बैचलर डिग्री मांगा हुआ है और तीस word per minute Hindi typing होना चाहिए, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन है। इसके अलावा एमटीएस के लिए एज लिमिट बत्तीस साल है और दसवीं क्लास पास लेवल पे आवेदन आमंत्रित हैं या आईटीआई पास। ड्राइवर के लिए जो है एज लिमिट बत्तीस साल है, दसवीं क्लास पास होनी चाहिए। इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए और हैवी और व्हीकल से रिलेटेड लाइसेंस होनी चाहिए। नॉलेज ऑफ मोटर मैकेनिक्स हैं और एक्सपीरियंस में ड्राइविंग लाइसेंस से रिलेटेड कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस रेपुटेटेड या किसी भी संस्था से रिलेटेड एक्सपीरियंस होनी चाहिए। लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए एज लिमिट बत्तीस साल है और बारहवीं क्लास पास लेवल पे आवेदन आमंत्रित हैं। साथ में certificate course in library information science और one year experience in university या कॉलेज या educational institute library, basic knowledge of computer हैं। लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए आवेदन आमंत्रित हैं, एज लिमिट बत्तीस साल है, बारहवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से पास आउट होना चाहिए किसी भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो दसवीं क्लास पास आउट हैं साइंस सब्जेक्ट से और skilled certificate programme in laboratory technology है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब सेक्शन सी में आते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपका जो पेपर है, दो पेपर हैं, तीन पेपर हैं। एक तो स्किल टेस्ट है जहाँ पे स्किल टेस्ट मांगा हुआ है और मल्टीपल फर्स्ट पेपर है, मल्टीपल चॉइस का प्रश्न होगा, एक घंटे तीस मिनट का पेपर है, सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। और सेकेंड पेपर डिस्क्रिप्टिव टाइप का है, एक घंटे तीस मिनट का है और सौ अंक का पेपर होगा।
इस तरह से और स्किल टेस्ट है, एक घंटे का स्किल टेस्ट है आपको, जो 25 अंक का आपका स्किल टेस्ट होगा। इस तरह से टोटल 250 अंक का होगा। टेस्ट कंपोनेंट जो है यहाँ पे दी गई है किस टेस्ट के लिए। अब हम बात करें जो टेस्ट है question pertaining to specific area in the concerned post से रिलेटेड, यानी जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर रहे हैं उस सब्जेक्ट से रिलेटेड 40 प्रश्न पूछा जाएगा। इसके अलावा जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड 15 प्रश्न है, रीजनिंग से रिलेटेड 15 है, मैथमेटिकल एबिलिटी 15 है और टेस्ट ऑफ लैंग्वेज इंग्लिश और हिंदी 15 है। इस तरह से 100 प्रश्न पूछा जाएगा और 100 अंक का होगा। इस तरह से डिस्क्रिप्टिव है, तो डिस्क्रिप्टिव में जो है सिलेबस यहाँ पे पेपर वन दिया गया है जनरल अवेयरनेस के लिए, और यहाँ पे पेपर टू दी गई है जो आपके सब्जेक्ट है बेसिक नॉलेज आपके एक्सपे जो है। इसके अलावा यहाँ पे टेस्ट एनालिसिस कैंडिडेट दिया गया है। तो इस तरह से यह टेस्ट होने वाला है यूनिट वाइज, यानी यहाँ पे knowledge of computer and specific reference knowledge of word processing, data analysis, packaging, इस तरह से यह नंबर डिसाइड की गई है। यहाँ पे स्किल टेस्ट, जिस पद के लिए स्किल टेस्ट रिक्वायर है उसके बारे में डिटेल जानकारी दी गई है। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब पेपर वन, पेपर टू यहाँ पे जो डिटेल जानकारी है पोस्ट कोड के अनुसार असिस्टेंट रजिस्ट्रार के बारे में दी गई है। इस तरह से सारे पोस्ट कोड के अनुसार पेपर दिया गया है और सिलेबस दिया गया है। आपको क्या करना है कि यह सिलेबस डाउनलोड करके देखना है। मैं आपको बता दूं, यह जो वैकेंसी है बिहार में आया है और एनटीए इस एग्जाम को करा रही है, इसलिए एनटीए के द्वारा यह notification जारी किया गया है और आज का notification मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ के रूप में दिखा दूं कि यह notification है एनटीए के द्वारा जारी किया गया है, यानी राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, नेशनल टेस्ट एजेंसी के द्वारा notification जारी की गई है। और यह जो vacancy है महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आवेदन आमंत्रित है। यह एक सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। तो इसी तरह का अपडेट और नई वीडियो की जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें, जिससे कि अपडेट और नई वीडियो की जानकारी टाइम टू टाइम आपको मिलता रहे। इसी।